So hello students, I am Sumit Chhetija, your physics faculty from Motion Foundation Division. Mainly first और सेकंड लेक्चर को एंड करते हुए आज हम स्टार्ट करने वाले हैं third lecture of human eye and the colourful world around us. First और सेकंड लेक्चर के अंदर बच्चों हम जान चुके थे यहाँ पे कि हमारी आई कैसे काम करती है। आई वाला पार्ट पूरा खत्म हो गया था, यहाँ पे हम कलरफुल वर्ल्ड की बात करने वाले हैं। फर्स्ट और सेकंड लेक्चर जो था वो हमारा जो प्रीवियस चैप्टर है जो कि था लाइट, उससे रिलेट नहीं करता। क्यों? अगर रिलेट करता भी है तो चलो मान लेते हैं वहां पे क्या लेंस कैसे काम कर रहा है, वहां पे लेंस की फोकल लेंथ क्या है, कैसे काम, कैसे यूज आ रही है, कन्वर्जिंग लेंस कैसे लाइट को कन्वर्ज करता है, कॉन्वेक्स लेंस, कॉनकेव और कॉन्वेक्स लेंस की जो पावर है वो अपोजिट या अलग-अलग है। लेकिन अब उस पूरी दुनिया को देखने के लिए हमें चाहिए थी आई। आई के बारे में हमने पढ़ लिया, अब कलरफुल वर्ल्ड के बारे में पढ़ेंगे। कलरफुल वर्ल्ड के अंदर हम चीजें देखने वाले हैं वो पिछले चैप्टर से बहुत ज्यादा रिलेट करने वाली हैं। पिछले चैप्टर के अंदर प्रॉपरली हमने लाइट को पढ़ लिया था, तो अगर लाइट नहीं पढ़ा है, ये मैं पहले ही बता चुका हूं, तो लाइट को जाके प्रॉपरली पढ़ लो, नहीं तो ये वाला पार्ट जो आने वाला है बहुत प्रॉब्लम करेगा, या कुछ ना कुछ फर्स्ट टाइम एक बार पढ़ के आ जाओ तो ज्यादा इजी रहेगा। तो पढ़ते हैं। फर्स्ट टॉपिक जो आएगा हमारे सामने that is prism. Prism के बारे में हम सब जानते होंगे। प्रिज्म क्या होता है, मेनली स्कूल के अंदर देखा होगा। तो क्या वो रेक्टेंगुलर पिरामिड टाइप की एक शेप होती है, ग्लास की बनी हुई होती है, तो उसे हम प्रिज्म कहते हैं। A homogeneous solid transparent and refractive medium bounded by two plane surfaces inclined at an angle is called a prism. यहाँ पे हमको पता चल गया प्रिज्म क्या चीज है। कुल मिला के हमारे पास दो तरीके के प्रिज्म होते हैं, पता है लाइफ के अंदर। एक होता है रेक्टेंगुलर प्रिज्म और सेकंड वन होता है हमारा ट्रायंगुलर। रेक्टेंगुलर के अंदर मेनली अपन जो बेसिकली लाइफ में देखते हैं जो पिरामिड शेप का है बच्चों, वो है ट्रायंगुलर, क्योंकि सामने भी ट्रायंगल जुड़ा हुआ होता है, साइड में भी ट्रायंगल होता है, पीछे इस तरफ भी एक ट्रायंगल होगा, उसके पीछे भी एक ट्रायंगल होगा, और नीचे एक स्क्वायरिश सा बेस होता है, नीचे एक स्क्वायर बेस होगा आपका, ठीक है। ये चार ट्रायंगल्स को यूटिलाइज करके और एक स्क्वायर को यूटिलाइज करके बना होता है। लेकिन जो रेक्टेंगुलर प्रिज्म है उसके अंदर क्या होता है, फ्रंट और बैक आपका ट्रायंगुलर होगा और साइड के जो सरफेसेस होंगे वो रेक्टेंगुलर होंगे। मेनली जो हमें काम आने वाला है वो होगा रेक्टेंगुलर प्रिज्म हमारे टेंथ तक, और आगे भी काम आएगा, ठीक है। तो इसको जान लेते हैं। अभी थ्री डी व्यू है इसका। थ्री डी व्यू कैसा दिखता है ये देखो, ये ऐसा सा है, ये रेक्टेंगुलर है इसकी शेप्स, और आगे और पीछे जो है वो ट्रायंगुलर है। तो ये रेक्टेंगुलर प्रिज्म है जो हमें मेनली काम आने वाला है आगे हमारी पढ़ाई में टेंथ तक, ठीक है। अब प्रिज्म काम क्या करता है, प्रिज्म का मेन लॉजिक क्या है यहाँ पे कि प्रिज्म से जब भी आपके सामने ऐसा सा प्रिज्म आता है उस पर अगर व्हाइट लाइट इंसिडेंट करोगे तो वो बीच में से निकलती है और then ऐसे स्पेक्ट्रम नाम की चीज बना देती है। ये है हमारा प्रिज्म।
ये है हमारी व्हाइट लाइट, ठीक है, और ये हमारा है स्पेक्ट्रम। अब ये सब चीजें क्या है, स्पेक्ट्रम क्या है, चीजें आगे छोटी छोटी चीजें, व्हाइट लाइट को मैंने सेवन लाइट्स में कैसे तोड़ दिया, ये सब आपको टाइम के साथ धीरे धीरे अपने को पता लग जाएगा। स्पेक्ट्रम नाम की चीज क्या है, जो सेवन कलर्स में व्हाइट लाइट टूट जाती है। आपको पता है कि जब भी आ, किसी भी चीज के ऊपर, किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर सात मतलब व्हाइट लाइट गिरती है तो अपने को व्हाइट क्यों दिखता है? जैसे स्नोमैन है या ताजमहल है, वो व्हाइट कलर का ही क्यों दिख रहा है? पता है, क्योंकि वो सारे के सारे कलर जो व्हाइट लाइट उस पर गिर रही है उसके अंदर सेवन कलर्स है ना, विबग्योर है ना, हमारी व्हाइट लाइट जो कंटेंट करती है उसके अंदर, व्हाइट लाइट के अंदर क्या होता है, विबग्योर होता है, G Y O N R, ये चीज आ रही है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. तो ये अलग अलग वेवलेंथ की लाइट है, हमने ये भी जाना था, ठीक है। तो अलग अलग वेवलेंथ, वेवलेंथ को हम लैम्डा से भी रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों। तो यहाँ पे अलग अलग वेवलेंथ की लाइट है हमारे व्हाइट लाइट के अंदर। अगर वो सारी की सारी लाइट वापस रिफ्लेक्ट बैक कर लेता है तो वो दिखता है व्हाइट, और अगर सारी की सारी लाइट कर लेता है एब्जॉर्ब तो वो दिखता है ब्लैक। तो बेसिकली जब भी लाइट को हमने प्रिज्म के थ्रू गुजारेंगे तो निकालते निकलते टाइम वो हमें स्पेक्ट्रम देगी, पूरी लाइट में डिस्पर्जन हो जाएगा। इस प्रोसेस को कहते हैं dispersion. Process is known as dispersion, process is known as dispersion, ठीक है। लेकिन जो ये चीज बनती है इसे कहते हैं स्पेक्ट्रम। ये दोनों चीजों के बारे में, डिस्पर्जन और स्पेक्ट्रम के बारे में हम जानेंगे, क्योंकि ये कुछ महान साइंटिस्ट है हमारे, जिनका नाम एप्पल के बारे में अगर मैं कुछ कहूं, है ना, तो एप्पल से आपको याद आ जाएगा ग्रेविटी जिन्होंने इन्वेंट करी थी, सर हमारे जो थे उनका नाम है न्यूटन, ठीक है। तो हमारे न्यूटन सर ने जब भी इस चीज के ऊपर एक एक्सपेरिमेंट किया था, कुछ चीज वो एनालाइज कर रहे थे, उसके बारे में मैं आपको विद टाइम बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सर न्यूटन की इन्वेंशन है ये। आगे जानने वाला है रिफ्रैक्शन थ्रू अ प्रिज्म। तो रिफ्रैक्शन कैसे होता है? ऑब्वियसली कोई भी एक लाइट अगर प्रिज्म के अंदर, एक ग्लास बॉडी के अंदर जा रही है, तो वो कहां से रेयरर टू डेंसर मीडियम जा रही है, रेयरर टू डेंसर मीडियम जा रही है। रिफ्रैक्शन है, रिफ्रैक्शन है तो हमारे मीडियम नहीं मीडियाज यूज होंगे, इसीलिए मैं बोल रहा हूं रेयरर टू डेंसर मीडियम, ठीक है। दो, एक पेयर ऑफ मीडियम्स है बेटा, दो मीडियम्स है, समझ में आ गया होगा। रेयरर टू डेंसर जब भी मीडियम में जा रही होती है लाइट तो टूवर्ड्स द नॉर्मल मूव करती है, अवे फ्रॉम नॉर्मल मूव करती है। बताओ बताओ बताओ, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, तो फिर आगे बढ़ेंगे। तो अभी गेस हो गया होगा, छोटी सी चीज है, लाइट का चैप्टर मैंने अच्छे से पढ़ा, आपको अच्छे से समझ में भी आया होगा। तो लाइट जब भी इंसिडेंट हो रही है तो हमारी टूवर्ड्स द नॉर्मल बच जाती है। ये देखो, ये बन गया मेरा नॉर्मल, एन फॉर नॉर्मल। तो इस लाइट जो आ रही है उसे कहेंगे हम incident light. Angle of incidence normal और हमारे इंसिडेंट रे के बीच में बनेगा। उसके बाद टूवर्ड्स द नॉर्मल जाती है, देखो इसकी तरफ ये नॉर्मल है मेरा, इसकी तरफ जाना तो इसको ऐसे था ऊपर की तरफ, लेकिन नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई और ये बना हमारा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के अंदर, आर वन जिसका नाम दिया। अब ये जा रही है from a denser to a rarer medium, denser to rarer जा रही है, तो अब ये फ्रॉम नॉर्मल भागेगी, तो ये नॉर्मल बना दिया हमने, सेकंड नॉर्मल। नॉर्मल की तरफ जाती है, थोड़ी ऊपर जाती है, लेकिन जा रही है नीचे की तरफ। जो बाहर की तरफ निकलती है, ग्लास स्लैब वाला लाइट का एक्सपेरिमेंट याद हो तो मैंने ये एंगल ई बनाया था, एंगल ई इसको बनाया था angle of emergence, angle of emergence, ठीक है। तो ये होगी इमरजेंट रे, ठीक है। और याद है जब ग्लास स्लैब के अंदर हमने बात करी थी तो वहां पे angle I is equals to angle E बोल दिया था मैंने, एक छोटी सी बात दिमाग में हो तो angle I is equals to angle E और जो इंसिडेंट रे थी वो पैरेलल थी हमारी, क्या किसके बराबर, हमारी पैरेलल थी इमरजेंट रे के लिए, पैरेलल थी इमरजेंट रे से। तो यहाँ पे क्या पैरेलल दिख रही है क्या, ये देखो, ये ऑब्वियसली पैरेलल नहीं है, यहाँ पे कहीं इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। तो वहां पे क्या है, डेविएशन नहीं हो रहा था, यहाँ पे डेविएशन नाम की एक नई चीज होगी। डेविएशन का मतलब है जब रास्ते से भटक जाती हैं, जो एंगल ऑफ डेविएशन यहाँ पे आता है इसे कहते हैं डेल, इसे कहते हैं डेल, ये ऐसे रिप्रेजेंट होता है, इसे डेल कहते हैं और इसे एंगल ऑफ डेविएशन भी कहते हैं। अगर ऐसा एंगल लग जाए तो इसे कहेंगे angle of deviation, angle of deviation, ठीक है। यहाँ पे कुछ और एंगल्स भी बन रहे हैं, इनके बारे में भी हम जानेंगे। जैसे ये है एंगल ए, एंगल ए को कहते हैं बच्चों अपन angle of prism, angle of prism. और ये प्रिज्म जो है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल मान के चलते हैं कि पी क्यू आर जो है वो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है या इक्विलेटरल फेस ऑफ प्रिज्म है, ठीक है। तो बात बन रही है, तो यहाँ पे अपन को समझ में आ रहा होगा, बेसिक बेसिक टर्मिनोलॉजी है जो बता दी। अब कंफ्यूज मत होना, angle A angle of prism क्यों हो गया, डेल डेविएशन क्यों हो गया, ये सब चीजें क्यों हो गई। लेकिन ये चीज दिमाग में जरूर रख लो कि जो अपन स्लैब के अंदर पढ़ के आए थे लाइट वाले चैप्टर के अंदर, वहां एंगल ऑफ डेविएशन नहीं था, यहाँ पे डेविएशन होता है, वहां पे डेविएशन नहीं होता, यहाँ पे डेविएशन होता है। ये आगे अपन जानेंगे कैसे होता है, क्यों होता है।
ठीक है, तो इसके कुछ रूल्स और बाकी टर्मिनोलॉजीज हैं उसको जान लेते हैं। P Q and P R are reflect refracting surfaces, जानते हैं obviously denser medium rarer to denser जा रही है तो मीडिया चेंज हो गया, तो रिफ्रैक्टिंग सरफेसेस हैं। यहाँ पे भी दो बार रिफ्रैक्शन हो रहा है ग्लास स्लैब की तरह, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे, रेयरर टू डेंसर, यहाँ पे रेयरर टू डेंसर एंड यहाँ पे डेंसर टू रेयरर। ठीक है, समझ में आया। आगे जानते हैं एंगल क्यूपीआर जो कि मेरा एंगल ए के बराबर है, is known as refracting angle और द एंगल ऑफ प्रिज्म। इसको मैंने बताया था रिफ्रैक्टिंग एंगल या तो एंगल ऑफ प्रिज्म कहते हैं, also known as apex angle. ये क्वेश्चन आ जाता है बच्चों कॉलेज के अंदर, सॉरी स्कूल के अंदर अपने को ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एंगल ए इस इस डायग्राम के अंदर एंगल ए को नाम क्या है। एमसीक्यूज के अंदर पूछा जा सकता है कि apex angle, angle of prism, refracting angle या कुछ और, तो मल्टीपल चॉइस में भी आ सकता है। डेल जो है वो एंगल ऑफ डेविएशन है, डेल यहाँ पे बना था। डेल का पता है चीज क्या है, जो ओरिजिनल रास्ता होता है ना उससे ब-, कितना भटकी, जाना तो उसको ऐसे था, ये भटक गई फिर यहाँ पे भटक गई। रिफ्रैक्शन में होता क्या, भटक जाती है, डेविएशन फ्रॉम द पाथ। तो कितना डेविएट हुई वो ये वाला एंगल है और ये डेल से रिप्रेजेंट होता है, इसे कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन। ठीक है, अगला पॉइंट मुझे कहता है for refraction of a monochromatic light, जिसके अंदर सिंगल वेवलेंथ है, मोनोक्रोमैटिक और पॉलीक्रोमेटिक दो तरीके की लाइट्स होती हैं बच्चों, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। मेनली जो अभी हम पढ़ेंगे वो मोनोक्रोमैटिक लाइट के ऊपर ही पढ़ेंगे। इसके पास सिंगल वेवलेंथ होती है। व-, जब भी हम पढ़ रहे थे व्हाइट लाइट, तो हमने लाइट चैप्टर में भी जाना था कि डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स नाम की चीज होती है, डिफरेंट डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्सेस होते हैं, जो अलग-अलग कलर है उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, वेवलेंथ सब अलग-अलग होता है। कलर के चेंज होने से हमारी वेवलेंथ चेंज हो जाती है, जिसकी वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाता है, जिसकी वजह से बेंडिंग चेंज हो जाती है। इनके बीच में भी रिलेशन है ना ऑब्वियसली, तो ये सब चीजें भी हम जानेंगे। For refraction of a monochromatic single wavelength ray of light through a prism, ये हमें एक रिलेशन दे दिया है। क्या रिलेशन दे दिया है कि del is equals to I plus E minus R one plus R two is equal and R one plus R two is equals to A. तो ये हो जाता है I plus E minus A. कैसे हो रहा है ये सर, इतना बड़ा रिलेशन कैसे डिराइव कर दिया? चीज को अपन डिराइव करेंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे डेरिवेशन क्या होता है, यहाँ पे डेरिवेशन में ये बताता है कि इस डायग्राम को अगर मैं देखूं तो ये एंगल आई है, ये पूरा एंगल आई हो जाना चाहिए। तो ये छोटा वाला एंगल जो है ये आर वन है, तो वो ये छोटू सा, ये छोटू सा एंगल यहाँ क्या होगा, ये आई माइनस आर वन हो जाएगा। सिमिलरली ई, यहाँ पे ये छोटा सा एंगल जो है ये यहाँ साइड में लेके आऊं तो ई माइनस आर टू हो जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान दिया जाए बच्चों, क्या ध्यान दिया जाए कि एक्सटर्नल एंगल जो कि है मेरा डेल्टा, ये एक्सटर्नल एंगल थ्योरम पता है ना कि external angle is the sum of opposite two angles. तो यहाँ पे अगर मैं लिख दूं डेल्टा जो है वो सम किसका है, आ, किसका, हमारे ये वाला आई minus R one plus E minus R two, इन्हीं दो का तो सम है, ठीक है। तो यहाँ से लिख सकता हूँ I plus E minus of R one minus of R two. तो यहाँ से कंपेयर हो जाएगा I plus E plus, sorry minus common लेंगे यहाँ से, इस चीज को इरेज कर देते हैं। तो यहाँ से हमको पता चल जाएगा ये माइनस कॉमन है R one plus R two, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पता चल गया I minus E minus R one plus R two, यहाँ तक तो सर आपने बता दिया। अब R one plus R two is equals to A कैसे हो रहा है, अगर मैं पीछे जाके डिफाइन करूं इस चीज को थोड़ा सा कि पीछे वाली स्लाइड में ए एंगल कैसे बन रहा है, तो यहाँ पे ये देखो कि इस चीज को अगर इरेज कर दें, इरेज करके देखें, ठीक है, ये हो गया इरेज। यहाँ पे जानते हैं, अब ये देखो ये दिख रहा है क्वाड्रिलेटरल ए बी, इसका नाम दे देते हैं एन डैश है और इसका नाम देते हैं सी। ए बी एन डैश और सी एक क्या दिख रहा है क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल का सम क्या होता है, मैथ्स का पूरा प्रॉपर ध्यान दे रहे हो नहीं दे रहे हो, अगर नहीं दोगे तो मैथ्स के साथ फिजिक्स भी बिगड़ेगी। तो हमारा sum of quadrilaterals, angle, sum of angles of quadrilateral, sum of angles of quadrilateral ये होता है 360 डिग्रीज, ठीक है, 360 डिग्रीज होता है। अब 360 डिग्रीज में मुझे ये तो पता चल गया था ये क्या है, I minus are one, ये था E माइनस are to, और ये पूरा का पूरा एंगल क्या है, ये 90 डिग्री है। सिमिलरली ये भी 90 डिग्री है, ठीक है। तो ये वाला जो एंगल है क्या होगा हमारा 180 डिग्री। ये देखो, ये भी छोड़ो, ये ट्रायंगल दिख रहा है छोटू सा, ये छोटा सा ट्रायंगल दूसरे एंगल से अपन दूसरे कलर से मार्क कर लेते हैं। ये देखो बी एन डैश और सी करके जो मेरा एंगल, ये पूरा ट्रायंगल दिख रहा है, इसके अंदर अगर एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दूं तो एंगल सम प्रॉपर्टी बताती है कि मेरा जो ये तीनों का सम होता है 180 डिग्री होता है, 180 डिग्री माइनस आर वन और माइनस are to होगा, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो एंगल ए की जो प्रॉपर्टी लिखी थी वो मेरे किस बराबर थी, ध्यान दो कि अगर मैं फर्स्ट चीज को ध्यान दूं तो वो थी I plus E minus R one plus R two, और सेकंड जो मैंने रिलेशन निकाला था वो था मेरा अभी निकला है 180 degree minus R one plus R two. Minus common ले लोगे तो इजीली आ जाएगा। तो ध्यान दो तो हमारा जो ये है R one plus R two जो है वो ए के बराबर इजीली कंपेयर हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे एक नोट आता है बच्चों हमारे सामने, if ray crosses two surfaces which are inclined to each other. एक रे है जो इंक्लाइन टू दो सरफेसेस को क्रॉस कर रही है, जो इंक्लाइंड है एक दूसरे पे किसी स्पेसिफिक एंगल पे ऐसे करके क्रॉस करने की कोशिश करती है, then we use the concept of prism. तो आप प्रिज्म को यूज करेंगे। If the ray crosses two plane parallel surfaces, दो पैरेलल सरफेसेस हैं उनको क्रॉस करने की कोशिश कर रही है, तो यहाँ पे क्या स्लैब यूज हो जाएगा, तो then we use the concept of slab. अगर इंक्लाइन टू ईच अदर है सरफेसेस तो हमारा प्रिज्म का कॉन्सेप्ट यूज होगा, नहीं तो स्लैब का कॉन्सेप्ट यूज होगा फॉर द पैरेलल सरफेसेस। आगे बढ़ते हैं, छोटी सी चीज थी। आगे बढ़ते हैं, deviation through a prism of small angles. हमेशा हम स्मॉल एंगल्स का ही यूटिलाइजेशन करते हैं। इसके साथ जो चीजें मैंने पीछे पढ़ाई हैं वो भी चीज अपनी रिवाइज हो जाने वाली है, क्योंकि समझ में आना चाहिए। If the angles of prism जो कि है angle A is small, then R one and R two का रिलेशन हम बता सकते हैं, R one plus R two A के बराबर है, and I and E will be small. I और ई बहुत छोटे होंगे, है ना। पैराक्सियल रेज स्मॉल एंगल्स वाली लाइट चैप्टर में याद है। ये आ गया मेरा प्रिज्म, ये हो गई इंसिडेंट, ये आ गई अंदर रिफ्रैक्शन हो चुका है, प्रॉपर चीजें आ गई यहाँ पे। इसे कहते हैं angle A, angle of prism, apex angle, ठीक है। वापस सिमिलरली आगे हम इस चीज को देखते हैं तो यहाँ पे हमें क्या पता चलेगा, देखो स्नेल्स लॉ, अगर यहाँ पे स्नेल्स लॉ जो लाइट के चैप्टर में मैंने आपको बताया था जब रिफ्रैक्शन पढ़ा रहा था, तो स्नेल्स लॉ मुझे क्या कह रहा था कि sine I upon sine R one यहाँ पे कांस्टेंट के बराबर है जिसको म्यू कहते हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे साइन ई अपॉन साइन, अ, हमारा sorry sine R two upon E जो था वन अपॉन म्यू के बराबर था। यहाँ पे ये चीजें पता चल जाएँगी। और ये बोल रहा है कि आई और ई स्मॉल है तो मैं म्यू को आई अपॉन यहाँ पे आर वन लिख सकता हूँ और वहां पे आई अपॉन ये आर टू अपॉन ई लिख सकता हूँ वन अपॉन म्यू को। तो म्यू की रिलेशन आ जाएगी, ई की रिलेशन आ जाएगी म्यू आर टू, एक तो ये रिप्रेजेंट हुआ, और यहाँ से अगर मैं निकालने की कोशिश करूं तो आई जो होगा वो होगा म्यू आर वन के बराबर। तो एक इस क्वेश्चन, एक इस इक्वेशन को याद रखो और सेकंड इस इक्वेशन को याद रखो कि आई की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है म्यू आर वन और ई की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है म्यू आर टू। दो वैल्यूज अगर दिमाग में याद है, स्नेल्स लॉ याद कर लो, क्योंकि वो चैप्टर जैसे ही मैंने कहा था लाइट अगर याद नहीं है चैप्टर तो आगे आने वाली प्रॉब्लम्स बहुत इशू करने वाली हैं। स्नेल्स लॉ कांस्टेंट के बराबर था, sine I upon sine R. इसकी चीज और बताई थी मैंने कि इंसिडेंट प्लेन से देख लो क्या एंगल बन रहा है और रिफ्रैक्टेड प्लेन में क्या एंगल बन रहा है, हम उसे कांस्टेंट से बराबर रखते हैं, मेनली में म्यू कहते हैं या एन कहते हैं। अगर प्रिज्म का केस ले रहा हूं मैं पीछे, तो प्रिज्म के अंदर प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल रहा हूं विद कंपेयर टू एयर, पर अगर यहाँ पे हमारा जो दूसरा जिसके रेस्पेक्ट में, जिस मीडिया के रेस्पेक्ट में, मीडियम के रेस्पेक्ट में हम निकालते हैं, अगर वो बदल दूं तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, पता है। मेनली हमारा ऐसा कुछ होता नहीं है, पर अगर क्वेश्चन आ जाए तो दिमाग अपना चमकना चाहिए कि मीडिया बदल दिया गया है। For the refraction index of the face A B मैंने बताया था mu is equals to sine I upon R one, जिसको मैं कह दूंगा अगर स्मॉल एंगल है तो आई अपॉन आर वन, इससे मैं आई की वैल्यू निकाल दूंगा म्यू आर वन, इसे इक्वेशन वन लिखवाया था मैंने। Similarly for AC face, second face के लिए अगर बच्चों बात करेंगे तो E sine E upon R two, या तो इसको अपन लिखेंगे mu is equals to E upon R two, और यहाँ पे हमें बता दिया E R two are very small angles, क्योंकि साइन ई को ई के बराबर रख लिया है, आर टू को साइन आर टू, सॉरी यहाँ कंप्लीट यहाँ लिखा है आधा, साइन आर टू को आर टू के बराबर रखा है। इसे सेकेंड इक्वेशन बताया था। फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को अगर कंपेयर करोगे तो आगे की चीजें बहुत ईजी होने वाली हैं, ठीक है। Now deviation produced by a prism, delta जो अपन ने निकाला था वो इसके बराबर था, मैंने सिखाया था कैसे आएगा, ठीक है। तो अगर मैं आई की वैल्यू म्यू आर वन जो कि फर्स्ट इक्वेशन की थी, ई की वैल्यू म्यू आर टू जो कि सेकंड इक्वेशन की थी, माइनस ए की वैल्यू, और अगर ए की वैल्यू मैं डिराइव करता हूं तो फर्स्ट टाइम से याद हो है कि ये R one plus R two के बराबर था, तो ये आया mu R one plus R two. Common लेना आता होगा ना बच्चों, मैथ्स में अपन लीनियर इक्वेशन यूज कर चुके हैं, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस खत्म हो चुके हैं, पॉलिनोमियल्स कंप्लीट हो चुके हैं, तो कॉमन लेना आ चुका होगा। मैथ्स वाली मैम वैसे पॉलिनोमियल में कैसा पढ़ा रही है वो भी बताते चलना, अच्छा ही पढ़ा रही होंगी, पर बहुत मजेदार है पॉलिनोमियल चैप्टर, खत्म हो गया हो तो नेक्स्ट लेक्चर आपके आने वाले हैं upcoming linear equation of two variable in two variables, okay. और इसके साथ साथ अपने केमिस्ट्री के लेक्चर्स भी चलने वाले हैं, तो उनके लिए भी अपडेटेड रहें, नीचे लिंक में सब्सक्राइब कर लो। जो भी डाउट्स हैं केमिस्ट्री और फिजिक्स से रिलेटेड या बायो से रिलेटेड भी वीडियो के नीचे डालते रहा करो, ताकि हम टीचर्स आपको फटाफट रिप्लाई दे पाएँ आपके कमेंट्स का, आपके डाउट्स का। और प्रॉपरली कॉपी पेन लेके बैठना है वीडियो पढ़ते टाइम, ठीक है, क्योंकि ये मिस हो गया ना तो लाइट चैप्टर तो खराब हो ही रहा है, ये भी खराब हो जाएगा, आगे आते टाइम और भी चीज़ें खराब होंगी। नेक्स्ट चैप्टर ये खत्म होने को है वैसे ये चैप्टर, तो इसके बाद आता है इलेक्ट्रिसिटी। जैसे ये इसका एक लेक्चर और आएगा बच्चों, जैसे इसका एक लेक्चर और आएगा और देन उसके बाद हमारा ह्यूमन आई एंड कलरफुल वर्ल्ड खत्म हो जाएगा। फिर नेक्स्ट वीक में भी आफ्टर दिवाली, दिवाली मना के आओगे अपनी फैमिली के साथ, तो हम देखेंगे, आपसे वापस मिलेंगे एंड उसके बाद अपन देखते हैं इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करेंगे। तब तक हाँ कंटिन्यू करते हैं इस चीज़ को, मैं फ्लो फ्लो में आगे बढ़ गया था। तो यहाँ पे ये चीज़ आ गई, म्यू कॉमन आ गया, म्यू ए माइनस ए आ गया, और मैंने ऊपर बता दिया था कि ए की value R one plus R two है, देखो यहाँ बता दिया था सर ने। अब यहाँ पे बात करेंगे, इसमें अगर वैल्यू पुट करोगे तो म्यू ऐसी इधर क्यों रख रहे हैं, ए कॉमन ले लो, ये आ जाएगी वैल्यू।
Mu minus one common multiplied by A. ये जो होती है, जो अबाउ फॉर्मूला है, जितना भी ये पूरा ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला तभी काम आता है जब स्मॉल एंगल्स हों, जब sine I, sine R, R one R two और साइन ई, ये जो है स्मॉल एंगल्स हों, तभी हम यूटिलाइज कर पाएंगे। अप्रोक्सीमेटली ए जो स्मॉल एंगल है वो 10 डिग्री के बराबर है, जो एंगल ऑफ प्रिज्म है। नहीं तो अगर एंगल बड़ा है, angle is large, is large, तो हम कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे? I plus E minus of A, ये यूज करेंगे। इफ एंगल इज स्मॉल तो इस जगह पे हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे जो अभी डेराइव कराया, ठीक है। ये दो फॉर्मूलाज कॉपी में कॉर्नर में स्टार मार्क करके लिख लो, क्योंकि इस चैप्टर से दो तीन पार्टी आते हैं। जैसे मैंने बताया मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया का आता है, वैसे ही इससे एक छोटा मोटा क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं बच्चों। आगे ज्यादा कुछ आता नहीं है। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर तो है, स्कोरिंग चैप्टर तो है, पर रिलेटेड टॉपिक्स ही उसके अंदर आते हैं, ठीक है। अब जैसा मैंने आपको बताया था डिस्पर्जन ऑफ लाइट, वापस उसी टॉपिक पे आते हैं कि जब ये प्रिज्म से किस महान आदमी को पता चला कि प्रिज्म से ही ये डिस्पर्जन हो रहा है और किसी चीज से नहीं होगा। सर आइजैक न्यूटन थे हमारे, है ना। आइजैक न्यूटन ने क्या करा था, वो अपने टेलीस्कोप से स्टार्स को या अपने टेलीस्कोप से किसी स्टार को किसी प्लैनेट को ऑब्जर्व कर रहे थे। सरप्राइजिंगली एक दिन उनको क्या दिक्कत हुई देखने में, उन्होंने क्या उसके लेंस पे जब फोकस कर रहा था, वो जो लाइट आ रहा था इन्फाइनाइट इन्फिनिटी से, तो वो थोड़ा कलरिश दिख रहा था, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स प्रोड्यूस कर रहा था। तो उनको हुई परेशानी, तो उन्होंने कहा कि मेरा हो गया लेंस खराब। अब वो गए फटाफट अपने लेंस पॉलिश कराने या ठीक कराने वाले के पास, तो उसको, उसको पॉलिश किया, ठीक किया और देन वापस लगा के दिया। वापस लगाया, वापस देखा, तो वापस देखने के बाद उनको पता चला कि वापस दिक्कत आ रही है। तो दिक्कत आ रही थी, उन्होंने कहा कि लेंस ही खराब है, मैं जाता हूँ नया लेंस खरीद के आता हूँ। फिर वो दुकान पे गए, फिर जाके नया लेंस लेके आ गए। फिर उन्होंने फिर से लगाया, फिर से देखा, तो फिर वो कलर की डिस्पर्जन आ रही थी, बटे बटे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स उनको दिख रहे थे। वो हो गए परेशान। उन्होंने कहा कि गलती लेंस की तो नहीं है, लाइट की गलती है, क्योंकि अपनी गलती तो कोई मानता नहीं है। तो उन्होंने कहा कि इंस्ट्रूमेंट में तो गलती नहीं है, लाइट की गलती है। लाइट में कुछ ऐसी चीज है, कोई डिफेक्ट है या कोई ऐसा स्पेशल कैटेगराइज, स्पेशल एबिलिटी है जिसको ह्यूमंस अभी तक पहचान नहीं पाए, उसके ऊपर मैं रिसर्च करूंगा एंड देन मैं फाइंड आउट करूंगा कि मुझे जो लाइट दिख रही है, जो टेलीस्कोप से मैं अपना ऑब्जर्वेशन कर रहा हूँ, उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट लाइट्स क्यों दिख रही है। तो उन्होंने कंक्लूड करा कि चलो ये एक्सपेरिमेंट करके देखता हूँ।
उन्होंने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करा इस चीज के ऊपर। अब एक्सपेरिमेंट क्या बोलता है, न्यूटन ने सनलाइट को एंटर करने दिया एक स्मॉल होल से अपने विंडो से। अपने घर में उसके खिड़की थी, खिड़की के अंदर उसमें छोटा सा छेद उसने पीकाबू करा एंड देन छोटी सी लाइट आती हुई दिखी। छोटी सी लाइट उस रूम में उसने अंधेरा कर रखा था, डार्कन रूम देखो लिखा है ना, डार्कन रूम में सनलाइट आने दी एक स्मॉल होल के through, through a window. He placed an equilateral prism in the path of the narrow beam of light. The light emerged from the prism was allowed to fall on the white screen. वैसे पता है ये जो एक्सपेरिमेंट मैं सिखा रहा हूँ, अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं या अपकमिंग इंजीनियर्स हैं ऑफ द फ्यूचर हमारे भारत के, तो आपको काफ़ी, अ, देखने को मिलेगा, क्योंकि first year of the engineering आपको एक फिजिक्स लैब करके अटेंड करनी पड़ती है फर्स्ट ईयर में, फर्स्ट ईयर सेकंड सेमेस्टर में। तो वहाँ पे अपने को क्या है, अ, ये एक्सपेरिमेंट करने को मिलता है। सिंगल स्लिट एक्सपेरिमेंट या डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, ये सब अपन सीनियर डिवीजन में अपन इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, लेकिन, अ, एक्सपेरिमेंट ऑफ प्रिज्म ये अपने को first year of the college देखने को मिलेगा। क्या होता है जब सनलाइट को आप बहुत छोटे से अंधेरे रूम में, डार्क रूम में करते हैं इसे, तो वहाँ से सनलाइट को प्रिज्म पे कंसंट्रेट करते हैं। प्रिज्म मेरे हाथ में है, उसे मैंने किया कंसंट्रेट, कंसंट्रेट किया तो अंधेरे रूम में सामने एक व्हाइट बोर्ड रखा होता है या व्हाइट, अ, दीवार टाइप मान लो, उसके ऊपर जब वो प्रिज्म से लाइट निकलती है तो पूरा स्पेक्ट्रम दिखाती है। ऐसा ही देखो सेवन कलर्स में डिवाइड हो जाती है। जैसे मैंने आपको बताया था VIBGYOR, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red. तो यहाँ पे इस चीज को सर ने बोला कि प्रिज्म ने क्या किया, उस लाइट को डिवाइड किया violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड, और इस चीज को सर ने नाम दिया विबग्योर। विबग्योर जब मिल चुका था उनको तो उन्होंने ढूंढ लिया कि प्रिज्म से जब भी लाइट पास होगी वो विबग्योर बनाएगी, और जो व्हाइट लाइट है या येलो लाइट है हमारे, येलो तो नहीं व्हाइट लाइट ही कहते हैं सन की, तो वो क्या चीज़ है, mainly seven colours of light से बनी हुई है। और सेवन जो कलर्स हैं उनके अलग-अलग वेवलेंथ है, अलग-अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। स्नेल्स लॉ को वापस याद करते हुए बताता हूँ कि अगर वहाँ पे, अ, कलर के sine I upon sine R जो था वो कांस्टेंट के बराबर था, तो वो क्या था, एक पेयर ऑफ मीडिया के लिए और एक स्पेसिफिक कलर के लिए था वो कांस्टेंट। लेकिन जैसे ही कलर बदलेगा बच्चों, कलर के बदलते से उसकी वेवलेंथ बदल गई, वेवलेंथ के बदल से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल गया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल गया तो उसका जो रिलेशन था बेंडिंग के साथ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जब भी बढ़ता है बच्चों, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बढ़ता है तो बेंडिंग बढ़ जाती है, बेंडिंग भी बढ़ जाती है। और एक रिलेशन और है, ये तो फर्स्ट रिलेशन है, सेकंड रिलेशन मैं आपको अभी बता देता हूँ, वैसे आगे काम आने वाला है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का है ना, और वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है हमारे वेवलेंथ के, लैम्डा के, लैम्डा भी बोलते हैं, बताया था। अब डिस्पर्जन, डिस्पर्जन था लाइट का, सेवन, सात लाइट्स में बट जाना। The phenomenon due to which the white light splits into seven different colour, जिसका नाम हमने विबग्योर दिया, when pass through a equilateral prism.
इक्विलेटरल प्रिज्म से ही पास होते हुए, क्योंकि ग्लास स्लैब से क्या था पिछली बार हुई थी क्या, हुई थी क्या, हुई थी क्या, नहीं हुई थी। तो इसे कहते हैं डिस्पर्जन। जब भी प्रिज्म से व्हाइट लाइट पास करोगे वो सात कलर के लाइट में बढ़ जाएगी, जिसे कहेंगे विबग्योर, और उसे कहते हैं डिस्पर्जन। कैसे हो रही है, लाइट आई, व्हाइट लाइट आ गई, यहाँ पे बटी और ये सात कलर में बट गई। ठीक है, बेसिक बेसिक तो समझ में आ गया क्योंकि शुरू से ही डायग्राम देखते आ रहे हैं। वापस ये देखो सन, ये आ गया मेरा प्रिज्म, प्रिज्म से ये बीच में एक रे खड़ी कर दी कि भाई मुझे एक स्पेसिफिक, क्योंकि जो कॉलेज का प्रैक्टिकल है मैं करके तो दिखा नहीं सकता, लेकिन यहाँ थोड़ा विजुअलाइज करा सकता हूँ आपको कि कैसे वो चीज़ होती होगी, क्योंकि वो डार्क रूम होता है, पूरे रूम में अंधेरा होता है, काले कलर से पुताई कर रखी होती है, और ये छोटे से बॉक्स के अंदर छोटी सी चीज़ करती है। और यही एक्सपेरिमेंट होता है जिसमें कॉलेज में जब बच्चे होते हैं ना, तो अगर ये मिल गया तो डरते हैं कि ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं मिलना चाहिए मुझे। और किस्मत मनाओ तुम्हारे सर को यही मिला था, और I was perfect, pitch perfect in this experiment. मुझे और कोई एक्सपेरिमेंट आता हो नहीं आता हो, इसमें बड़ा मजा आता था करने में कॉलेज में, तो इसमें मैं परफेक्ट था। तो जानते हैं अब कैसे, एक रे ऑफ लाइट को मैंने अंदर आन दिया, वो बट गई अंदर, और ये देखो विबग्योर में बट गई। उल्टा आएगा red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. VIBGYOR नीचे से वॉयलेट से चालू होता है, ऊपर रेड चालू होता है, ये यहाँ पे दिखना ही चालू खत्म हो जाएगा, और ये रेड, ये विबग्योर पूरा का पूरा अपना बन गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। आगे आने वाली चीज हमें बताएगी स्पेक्ट्रम के बारे में। क्या होता है स्पेक्ट्रम? मैंने बताया था जो सात लाइट बढ़ जाती हैं रिफ्रैक्शन ऑफ व्हाइट लाइट के बाद, वो बटने के बाद सात कलर बनाती है। उसी सात कलरों को अगर इकट्ठा करके बोलना चाहूँ तो विबग्योर बोलो या स्पेक्ट्रम बोल दो। The band of seven colours obtained on the screen, जो स्क्रीन पे मिलेगा व्हाइट स्क्रीन पे, it is light while when the white light splits into seven colour is known as spectrum. तो ये सात कलर में बट तो जाती है। इसका एक स्केल बनाया था मैंने, ये देखो, ये सीनियर डिवीजन में आता है बच्चों, पर यहाँ पे थोड़ा बहुत नॉलेज होना जरूरी है लाइफ के अंदर, ठीक है, तो इसके लिए बनाया था। तो यहाँ पे जो वॉयलेट है यहाँ पे है, यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है, इंडिगो, ब्लू और ऐसे बढ़ता जा रहा है। और यहाँ पे है लैम्डा, वेवलेंथ कम, यहाँ पे लैम्डा थोड़ी सी बढ़ गई, यहाँ पे लैम्डा और थोड़ी बढ़ गई, और सबसे ज़्यादा जो लैम्डा होगा, वेवलेंथ होगी, वो यहाँ की मिलेगी। ठीक है, लॉन्गर वेवलेंथ देखो ये लिखा भी है यहाँ पे, और ये शॉर्टर वेवलेंथ यहाँ लिखा है। ठीक है, अब यहाँ पे ये लिखा है gamma rays, X rays, ultraviolet, infrared, micro rays, radio waves. चाहे तो याद कर लो क्योंकि सीनियर डिवीजन में हेल्प करेंगी, नहीं तो ठीक ही है। वैसे ये जो डायग्राम है NTSE अगर प्रिपेयर कर रहे हो या किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, international science olympiad, I, I O Q M S, I O Q J S, ये सारे olympiads में अपने को काम आने वाले डायग्राम है, ये सब चीज़ें पूछी जाती हैं। ठीक है, तो बेसिक बेसिक डायग्राम ये है। अब लैम्डा बढ़ गया मतलब वेवलेंथ बढ़ गई, वेवलेंथ बढ़ गई, सबसे ज़्यादा वेवलेंथ है रेड कलर की। वेवलेंथ बढ़ जाती है तो वेलोसिटी भी बढ़ जाती है, पता है। वेवलेंथ बढ़ गई तो वेलोसिटी बढ़ गई, वेलोसिटी मतलब स्पीड बढ़ गई, ठीक है, वेलोसिटी भी बढ़ गई। तो ये पता है जिसकी वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है ना, सबसे दूर तक दिखाई देता है, क्योंकि उसका डिस्पर्जन सबसे कम होता है। रेड कलर का डिस्पर्जन सबसे कम बिखरती हुई लाइट है, सबसे कम, अ, बहकती है अपने रास्ते से, इधर उधर नहीं जाती है, ठीक है। तब भी जो आपके सिग्नल्स होते हैं, डेंजर सिग्नल्स होते हैं, या ट्रैफिक सिग्नल का जो रेड कलर है, या अपने ब्रेक लाइट्स होती हैं जो गाड़ी के पीछे लगी होती हैं, वो रेड कलर की होती हैं क्योंकि वो दूर तक दिख जाएं। कभी कोई ब्रेक लगाता है तो हमें दूर से दिख जाता है, रेड कलर का सिग्नल जो होता है वो हमें दूर से दिख जाता है, इसीलिए उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है ट्रैवल की, इसीलिए वो हमें यूटिलाइज कराया जाता है। आगे जान लेते हैं क्या चीज़ें हैं। कॉजेज ऑफ डिस्पर्जन है। कॉजेज ऑफ डिस्पर्जन ऑब्वियसली क्या है हमें जानते हैं। डिफरेंट कलर की जो स्पीड होती है वो वैक्यूम में तो सेम होती है, वैक्यूम या एयर में तो सेम है, ठीक है, वैक्यूम और एयर में तो सेम है, बट जैसे ही वो किसी मीडियम के अंदर ट्रैवल करती हैं वो अलग-अलग चेंज हो जाती हैं। They travel with different speed, क्योंकि उनकी वेवलेंथ अलग है, उनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग है, उनकी बेंडिंग अलग है, बेंडिंग टेंडेंसी अलग है, and bend through different angle, अलग-अलग एंगल पे बेंड हो जाती हैं, which leads to dispersion of light. तभी तो, नहीं तो सारी की सारी लाइटें, अब मैं बो सोचो सारी की सारी लाइटें एक ही एंगल पे बेंड हो सकती हैं क्या? ऑब्वियसली नहीं हो सकती। अगर वो एक ही एंगल पे बेंड होती तो विबग्योर मिलता ही नहीं, डिस्पर्जन होता ही नहीं, और हमें एक ही कलर दिख रहा होता हर जगह। सारी की सारी लाइटें अलग-अलग कलर पे बेंड, अ, अलग-अलग एंगल पे बेंड होती हैं due to refractive index, due to their wavelengths. इसीलिए हमें हर कलर में डिफरेंस दिखता है। और लड़कियों से पूछ लो जाके, पिंक के ही पचास शेड बता देंगी, लाल के ही पचास शेड बता देंगी। और वैसे भी जो लाल है जिसका वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है, तो वो तो प्यार का कलर भी है, और समझ लो लाल कलर तड़कीला भड़कीला क्यों होता है, ठीक है, लाल कलर इसीलिए प्यार का कलर है ना, दूर तक दिखता है। अब red light has the maximum wavelength, शादी का जोड़ा भी लाल कलर का होता है, ठीक है, तो बच के रहना। वैसे चलो छोटे हैं अभी अपन, पढ़ाई कर लेते हैं। और वॉयलेट जो लाइट है उसका मिनिमम वेवलेंथ होता है, ये चीज़ मैंने आपको लाइट चैप्टर में भी बताई थी, वापस जान लेते हैं मैक्सिमम वेवलेंथ और minimum wavelength. So any medium red light travel fastest, जिसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होती है, वॉयलेट की ऑब्वियसली कम होगी तो स्लोएस्ट होगा, और डेविएट्स मैक्सिमम, ये हमारा किसी भी मीडियम में जाएगा रेड तो वहाँ पे उसकी स्पीड तेज़ होगी और वो कम से कम डेविएट होगा अपने रास्ते से, वो जिस रास्ते पे जा रहा है उसी रास्ते पे पहुंच जाएगा, फटाफट जल्दी जल्दी जाएगा। जबकि वॉयलेट जो कलर है, ब्लू है, इंडिगो है, नीचे वाले जो कलर्स थे वो जो है उसकी डिस्पर्जन पावर ज़्यादा होती है, वो जल्दी डेविएट होते हैं, भटक जाते हैं अपने रास्ते से। तो ये एक रिलेशन है।
वेवलेंथ हमारा जो लैम्डा होता है वो वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है और वन अपॉन डेविएशन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है डेविएशन के। जितना ज़्यादा वेवलेंथ होगा उतना ज़्यादा वेलोसिटी होगा और उतना ही ज़्यादा कम, जित, जितना ज़्यादा हमारा लैम्डा होगा उतना ही कम डेविएशन होगा, है ना। अब समझ में आ ही गया होगा कि भाई साहब पीछे जो बताया था सर ने कि बेंडिंग, वेवलेंथ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इन सब का जो रिलेशन होता है वो सही है। यहाँ से मैं ये भी लिख सकता हूँ one upon refractive index upon one upon bending. ये सारे के सारे रिलेशंस एक दूसरे से प्रोपोर्शनल और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हैं। समझ पाओगे तो आगे क्वेश्चंस और एमसीक्यूज में भी हेल्प हो जाएगी। ये क्वेश्चंस आते हैं तड़कते भड़कते, क्योंकि अब एमसीक्यू हो गया, पैटर्न हो गया नॉर्मल, तो वो क्वेश्चंस देंगे थोड़े ट्रिकी। इजी क्वेश्चंस में तो हर बच्चा टैकल कर लेगा, आप स्मार्ट हो पता कैसे चलेगा, अच्छे नंबर ऐसे ही आएंगे क्योंकि ट्रिकी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। प्रिज्म फिर से आ जाता है मेरे सामने, लाइट उसके अंदर फिर से गई, तो यहाँ पे हमको पता चलता है क्या जब व्हाइट लाइट मैंने अंदर एंटर कराई थी तो वो air to glass from a rarer to denser medium गई, और यहाँ पे जाना उसका रास्ता ये था, अंदर जाने के बाद वो हमेशा, हाँ प्रिज्म के केस में पता है जो लाइट होती है वो हमेशा टुवर्ड्स द बेस हमारी बेंड होती है, हमेशा हर केस में, चाहे प्रिज्म को ऐसा रख लो, चाहे प्रिज्म को ऐसा रख लो, कैसा भी रख लो, वो हमेशा टुवर्ड्स द बेस ही बेंड होगी, क्योंकि बेस जो एक पोजीशन होती है जहाँ पे रिफ्रैक्शन कभी नहीं होता, ठीक है, ग्लास स्लैब में ऐसा नहीं होता। तो यहाँ पे हम देखते हैं original direction of the incident ray, red सबसे ऊपर देखने को मिलता है, लीस्ट बेंड रे होती है, वॉयलेट हमें नीचे देखने को मिलता है, most bend ray, most deviation इसमें होता है, मोस्ट बेंडिंग इसमें होती है। देख रहे हो ये कम बेंड हुआ है, इसका एंगल कम है, इसका एंगल ज्यादा है, इसको एंगल वन और इसका एंगल टू ले लूं तो angle one is less than angle two मैं लिख सकता हूं यहाँ पे, एंड दैट्स द रिलेशन. ठीक है, आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी। अब सर आइजैक न्यूटन का दिमाग चमका, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट तो हो गया डन और वो हो गया सक्सेसफुल, तो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट तक तो उन्होंने कहा कि सब सही है, बढ़िया है, लेकिन उन्होंने कहा कि इसी के साथ में एक और प्रिज्म उल्टा रख दूं सामने, जो डिस्पर्जन हो गया है, यहां तक तो डिस्पर्जन हो गया था देखो, लेकिन उन्होंने कहा कि डिस्पर्स लाइट के सामने मैं एक और प्रिज्म रख दूं, प्रिज्म टू जिसका नाम पी टू रख दूं, तो क्या वो लाइट को रिकॉम्बाइन कर पाएगा, क्या वापस इकट्ठा करके व्हाइट लाइट निकाल पाएगा? हाँ जी बिल्कुल निकाल देगा। तो दूसरी तरफ क्या होता है, वापस वो मैंने बताया था ना, बेंड होगी टुवर्ड्स द बेस ही होगी बच्चों, इस तरफ बेस ही है क्या, बोलो हाँ कि ना? तो इस तरफ हमारा बेस है, बेस है तो वो इसी तरफ बेंड हो रही है, तो वो वापस रिकम्बाइन होगी और इस पॉइंट से जब भी बाहर निकलेगी तो वो व्हाइट लाइट के फॉर्म में ही निकलने वाली है। ठीक है, तो वापस रिकॉम्बिनेशन, डिस्पर्जन मतलब बांटना और रिकम्बाइन करना मतलब वापस इकट्ठा कर देना, तो रिकॉम्बिनेशन भी हमारे आइजैक न्यूटन सर ने कर दिया था। अब डिस्पर्जन और ये सब चीजें जो रिकम्बिनेशन है, डिस्पर्जन मेनली हमें दुनिया में देखने को मिलता है कैसे, रेनबो के फॉर्म में। रेनबो भी क्या है, उसी तरीके का है। रेनबो किस तरीके से होता है, प्रिज्म तो हवा में लटक नहीं रहे, है ना, ऊपर से बादलों से प्रिज्म तो लटक नहीं रहे, पर प्रिज्म के फॉर्म में या डिस्पर्जन करने के लिए from rarer to denser medium में जाने के लिए वहां पे हैं बूंदें, वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं। वाटर मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं बच्चों, प्रिज्म की तरह रिएक्ट करते हैं और लाइट जब भी उसमें ट्रैवल अंदर करती है तो वो अंदर से ही टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन और डिस्पर्जन नाम से प्रोसेसेस लगाते हैं। रिफ्रैक्शन, टोटल इंटरनल, अ, हमारे रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और डिस्पर्जन, ये तीन प्रोसेसेस होते हैं फॉलो। और जो रिफ्रैक्शन है वो पता है किस पे डिपेंड करता है, लाइट पे, सराउंडिंग पे, एंड then उसके बाद हमारा थर्ड वन है लाइट, अ, जो कलर जो एंटर कर रहा है उसके ऊपर, ठीक है। दो तीन चीज़ों पे डिपेंड करेगा। मीडिया जिसमें आ रहा है, दो मीडियाज हैं हमारे पास, मीडियम्स हैं, दो मीडियम्स हैं, लाइट पे, लाइट की इंटेंसिटी पे, ये सब चीज़ों पे डिपेंड करता है, ठीक है। Rainbow present is an excellent example of dispersion of light present in the nature. They also offer another proof that visible light is compressed of seven different colours और डिफरेंट वेवलेंथ्स। दुनिया ने वापस हमको नेचर ने सब दिया है, नेचर से सब मिला है हमें। They occur in the form of concentric color circular arcs in the sky when the sun shines on in the raindrops during the, uh, और आफ्टर रेन। तो ये देखो ऐसे सर्कुलर फॉर्म में देखने को मिलता है, या तो बारिश के दौरान या बारिश के बाद। और पता है इसका भी एक चीज है, अगर मैं यहाँ खड़ा हूँ ना और मेरे पीछे से ही सनलाइट आ रही है और वहां तभी मुझे सनलाइट, अ, वो दिखेगा, रेनबो दिखेगा। नहीं तो मैं अगर ऐसे ऐसे खड़ा हूँ ना, ऐसा ऐसा खड़ा हूँ, यहाँ से सनलाइट आ रही है तो मुझे नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखेगा? ये आपको ढूंढ के लाना है। <laughs> यहाँ तक बताना मेरा फर्ज था, अगली क्लास में ये भी बता दूंगा। तो इसको जान लेते हैं हमारे जो वो चीज़ है हमारा बनता कैसे है। तो मैंने कहा था जो बूंदें हैं हमारी वो प्रिज्म की तरह रिएक्ट करती हैं। जब भी उसके अंदर हमारा लाइट आता है, क्या करेगा, लाइट आएगा कहीं ना कहीं से, तो लाइट आई, डिस्पर्जन हुआ, वापस डिस्पर्जन हुआ और वहीं पे दिखी। तो मैंने क्या कहा था, जहां पे हमारा लाइट आ रहा है, मतलब सोर्स ऑफ लाइट है, सोर्स ऑफ लाइट है, वहीं पे मेरा ऑब्जर्वर खड़ा होना चाहिए, तभी उसको दिखेगा सेम साइड पे, सोर्स ऑफ लाइट के सेम तरफ ही, अपोजिट साइड पे खड़े तो नहीं दिखेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस चीज को लेके जाते हैं। मैं यहाँ पे बता रहा हूँ आपको, जो मेरा सन है, ये मेरी वाटर ड्रॉपलेट है। ये क्या है, वाटर ड्रॉपलेट। तो मैंने कहा था कि ऑब्जर्वर भी उसी साइड पे होना चाहिए, मेरा ऑब्जर्वर सही जगह पे खड़ा है। तो ये आ गई व्हाइट लाइट। ये क्या है, व्हाइट सनलाइट, मतलब व्हाइट लाइट। ये क्या है मेरी वाटर ड्रॉपलेट, मतलब वाटर की बूंद, पानी की बूंद है भाई, वाटर की बूंद है। तो जब भी यहाँ पे दो तरीके के, अ, रेनबो होते हैं, आपको पता है, प्राइमरी और सेकेंडरी।
है ना। दो तरीके के रेनबोज बनते हैं अपनी लाइफ में, दोनों देखे भी होंगे, कभी हमने उसमें ना डिफरेंशिएट नहीं करा, मैंने भी नहीं करा था, पर जब मैंने इस चीज़ के बारे में पढ़ा तो मज़ा ही आ गया कि दो तरीके के रेनबो होते हैं। अब जब भी आप रेनबो देखो ना तो देखना कि वो प्राइमरी है सेकेंडरी है, ठीक है, फर्स्ट टाइप है सेकंड टाइप है। तो फर्स्ट टाइप पहले जान लेते हैं प्राइमरी रेनबो के अंदर होता क्या है या नॉर्मल रेनबो में होता क्या है। यहाँ पे देखो तीन चीजें फॉलो हो रही थी, रिफ्रैक्शन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ये चीज हो रही है, इसके बारे में ज्यादा जानते नहीं है क्योंकि जब एक ही मटेरियल के अंदर जितनी लाइट जा रही है वो पूरी की पूरी रिफ्लेक्ट बैक हो जाए, इतना जरूरी है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, इतना ही जान लो, क्योंकि सीनियर डिवीजन में आने वाली चीज़ है, मैं अभी पढ़ाऊंगा और टाइम लगेगा, पेपर में आने का कोई तंत्र नहीं है, तो इस चीज़ के बारे में ज़्यादा ध्यान भी ना दें। आगे बढ़ते हैं, थर्ड वन वापस रिफ्रैक्शन हो रहा है और डिस्पर्जन भी हो रहा है, यहाँ पे लाइट टुकड़ों में बट रही है। तो सनलाइट आई, अंदर गई, प्रिज्म की तरह काम करा, ये बट गई, टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन रिफ्लेक्शन हो रहा है, जितनी लाइट गई थी उतनी बाहर आने की कोशिश करेगी। तो जब वॉयलेट कलर ऊपर हो और रेड कलर नीचे हो तो इसे कहते हैं प्राइमरी रेनबो। तो यहाँ पे जो एंगल डेविएट होता है, एंगल बट जाता है आते और जाते हुए में, ठीक है, यही तो जान रहे थे एंगल आई और एंगल आर के बीच, एंगल आई और एंगल ई के बीच का डिफरेंस था वो डेल्टा था, तो वो डेल के बारे में हम जानते हैं। तो हमारी जो लाइट है वॉयलेट वाली वो बटेगी 40 डिग्री से और जो रेड वाली है वो 42 डिग्री से, ठीक है। रिफ्रैक्शन हो रहा है रेयरर टू डेंसर मीडियम, है ना, डेंसर टू रेयरर मीडियम, और यहाँ हो रहा है रेयरर टू डेंसर। ये था रेयरर, ये था डेंसर और ये है डेंसर, तो यहाँ आ जाएगी रेयरर। ध्यान देना ये 40 डिग्री पे वॉयलेट है, हमारा 42 डिग्री पे रेड है। इसके बारे में जान लेते हैं क्या कहती है भाई line. In a primary rainbow the sunlight which falls on the water droplet, जब भी सनलाइट आ रही है वाटर ड्रॉपलेट पे गिर रही है, suffers from a refraction followed by total internal reflection. पहले बार रिफ्रैक्शन, फिर total internal reflection and then after again refraction. इसी बीच में डिस्पर्जन भी हो गया था। Dispersion take place during both the refraction. Dispersion होता है दोनों रिफ्रैक्शन में काम कर रहा है, ठीक है। Figure shown the path of a typical ray, typical ray forming the primary rainbow. ये मेरे पीछे एक पानी की बूंद ले आए अपन, ये मेरा सूरज आ गया, ऑब्जर्वर आ गया, सेम साइड पे खड़े हैं, मतलब हमें दिखेगा क्या, रेनबो दिखेगा, जाएगा, हमारा रिफ्रैक्शन होगा, टी आई आर होगा, टोटल इंटरनल रिफ्रैक्शन होगा, वापस यहाँ रिफ्रैक्शन होगा, तो इस चीज से क्या होगा, वॉयलेट ऊपर और रेड नीचे। जबकि पीछे की तरफ जो विबग्योर बन रहा था वॉयलेट नीचे था, रेड ऊपर था। तो इस बार अगर आप इस तरीके का रेनबो देख रहे हो जिसमें वॉयलेट कलर ऊपर और रेड कलर नीचे है, तो वो है प्राइमरी, ठीक है। तो अब उस तरीके को जान लेते हैं। प्राइमरी रेनबो के अंदर जैसे मैंने बता दिया था आपको पहले, in a primary rainbow red colour is on the outside of the arc and the violet is on the inside of the arc. The red rays.
Appears to be coming from water, water droplet subtended by 42 degrees, 42 degrees पे थे, और जो हमारे वॉलेट था वो 40 डिग्रीज का एंगल सबटेंड कर रहा था from the eye. Generally from the ground level only an arc of rainbow is visible. However, complete circular rainbow can be seen from a raised position such as from an airplane. अगर अपना जो रेनबो है वो कितना सा ऐसा ही दिखता है, हाफ हेमिस्फेरिकल टाइप है ना, ऐसा सा दिखता है। लेकिन अगर पूरा देखना है, ये पूरा का पूरा देखना है, तो एरोप्लेन में बैठना पड़ेगा बच्चों, क्योंकि हम जिस सरफेस पे ग्राउंड लेवल पे देख रहे होते हैं ना, तो ग्राउंड पे उतना ही विजिबल है। पता है मैं एक बार वाटरफॉल में गया था, वाटरफॉल में पानी के अंदर दिख रहा था मुझे रेनबो। ऐसा क्यों होता है? क्या वहां पे भी कोई रिफ्लेक्टिंग सरफेस थी या रिफ्रैक्टिंग सरफेस थी या प्रिज्म प्रेजेंट था अंदर? तो आपके साथ भी हुआ है तो बताओ, अपनी स्टोरी शेयर करो, ठीक है। आगे जान लेते हैं सेकेंडरी रेनबो के बारे में, जो कि लास्ट टॉपिक है। The secondary rainbow is formed when the rays of sunlight suffers two internal reflections. दो इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहे हैं। Before coming out of the water droplet, it in a secondary rainbow, red color is on the inside. यहाँ पे रेड कलर अंदर आ गया है, जबकि वॉयलेट कलर हमारा बाहर जा चुका है। द रेड कलर जो है हमारा ड्रॉपलेट वो बनाएगा 50 डिग्री का angle coming out, while the violet जो है हमारा बनाएगा 54 डिग्री का। वहां पे पिछले केस में 42 डिग्री बना रहा था रेड, रेड का एंगल ज्यादा था, जबकि वॉयलेट का जो था वो कम था, वो था 40 डिग्री बच्चों। यहाँ पे रेड का एंगल जो है हो गया है क्या, अलग हो गया है, और यहाँ पे वॉयलेट का एंगल हो गया है क्या, अलग हो गया है। यहाँ वॉयलेट का बढ़ चुका है, वॉयलेट का इंक्रीज कर गया है, और यहाँ रेड का डिक्रीज कर गया है। तो इनकी पोजीशंस भी चेंज हो जाएंगी। पोजीशंस कैसे चेंज होंगी बच्चों, इसे भी हम जान लेते हैं। डायग्राम बना के दिखाओ, ऑब्जर्वर भी लाओ, सन भी लाओ, वाटर ड्रॉपलेट भी लाओ। जब इसके अंदर ऐसा होता है, दो बार हमारा रिफ्लेक्स, रिफ्रैक्शन हो रहा है। फर्स्ट रिफ्रैक्शन यहाँ हो रहा है बच्चों नीचे की तरफ, सेकंड रिफ्रैक्शन हो रहा है हमारा ऊपर की तरफ, और जब ये बाहर आ रही है T I R, mainly T I R हो रहा है यहाँ पे दो बार, और रिफ्रैक्शन अंदर, और यहाँ पे तो दो बार तो होता ही है बाहर की तरफ। तो यहाँ पे क्या रेड कलर आ गया ऊपर और वायलेट कलर आ गया नीचे, तो ये बन गया सेकेंडरी क्या रेनबो। फर्स्ट प्राइमरी रेनबो के अंदर क्या था वापस जान लेते हैं। प्राइमरी रेनबो में जो हमारा रेड का एंगल था वो था 42 डिग्री, वॉयलेट का जो एंगल था वो था 40 डिग्री, है ना। यहाँ पे जो हमारा है सेकेंडरी में सेकेंडरी में जो है रेड का एंगल हो गया है कम, जो कि हो गया है 50 डिग्री, और वॉयलेट का एंगल हो गया है 54 डिग्री। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा चेंज आ गया। यहाँ पे रेड दिख रहा था नीचे, रेड दिख रहा था नीचे, रेड नीचे, वॉयलेट ऊपर, है ना, ऐसे ऊपर से नीचे बन रहा था। और यहाँ पे दिख रहा है रेड ऊपर और वॉयलेट नीचे, तो ये हो गया सेकेंडरी। प्राइमरी का ऐसा और सेकेंडरी का रेड टू वॉयलेट ऐसा बन रहा है। कोई दिक्कत की बात नहीं है। पेपर में वैसे रेनबो के बारे में पूछा जाता है, ज़्यादातर ये छोटा मोटा क्वेश्चन होता है, प्राइमरी सेकेंडरी के बारे में नहीं पूछा जाएगा। अगर पूछा जाएगा तो आपको सब आता है। मेरी तरफ से पूरी नॉलेज मैंने आपको दे दी है, कहीं से कहीं तक आपके पास ऐसा कुछ नहीं है कुछ पॉइंट्स रह गए हों कि अपन ने ये नहीं पढ़ा और सर ने वो नहीं पढ़ाया, तो हेल्पफुल अकॉर्डिंगली मेरी तरफ से सारा का सारा डन है बच्चों। एक छोटा सा लेक्चर और लगेगा जिसके अंदर मेरे सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, मुझे काफ़ी पसंद है, और उसमें भयानक भयानक एनिमेशंस डाले अपन ने, मज़ा आ जाएगा। तो उसके अंदर आसमान, आसमां है नीला क्यों, पानी गीला गीला क्यों, सॉन्ग सुना ही होगा। तो आसमान नीला क्यों है, why the sky appears blue to us. Sunset और सनराइज हमारा रेड रेड कलर क्यों हो जाता है जब वो होता है, सुंदर सा एक मौसम बन जाता है ऑरेंजिश। तो ये सारे टॉपिक्स, कुछ अच्छे अच्छे टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं। और आज के लिए अलविदा कहते हैं क्योंकि ये लेक्चर हो चुका है ख़त्म। And that's all from my side, thank you. और सबसे पहले क्या करना है, like share subscribe, comment section में लाओ डाउट्स और मेरे लिए बहुत सारी चीज़ें जो मैं आपको रिवर्ट बैक कर पाऊँ। Thank you.